मैं आज आपको साल्ट के बारे में बताऊंगा, नमक। सॉफ्टनर में salt kese calculate किया जाता है और कितना हमें करना चाहिए वो सब मैं आपको बताने वाला हूँ कि साल्ट कैसे निकाला जाता है, कि कितना साल्ट हमें इसमें रिचार्ज करने के लिए आवश्यकता पड़ेगी, तो उसके लिए हमें क्या-क्या पता होना चाहिए वो भी मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सॉफ्टनर में कितने साल्ट की आवश्यकता पड़ती है उसके लिए हमें क्या-क्या जानना जरूरी है। सबसे पहले देखिए, ये पता होना चाहिए कि जो हमारा रेजिन है वो टाइप, रेजिन टाइप क्या है। मान लीजिए हमारा रेजिन जो है तीस हजार ग्रेन्स रिमूवल वाला है बाई वन क्यूबिक फीट, ठीक है, ये वाला है, ठीक है। तो हमें कितना साल्ट चार्ज करना पड़ेगा वो कैसे जानते हैं, मैं आपको बताता हूँ इसके लिए, ठीक है फ्रेंड्स। और रेजिन की क्वांटिटी हम मान लेते हैं, मान लो रेजिन क्वांटिटी कितनी है, तीन हज़ार के जी है, ठीक है फ्रेंड्स। ये तीन हज़ार के जी कितना हुआ, तीन हज़ार के जी को अगर मैं क्यूबिक फीट में करूं, क्यूबिक फीट में, तो तीन हज़ार डिवाइड बाई twenty nine point seven two यानी एक सौ एक क्यूबिक फीट, ठीक है। ये कैपेसिटी हो गई, तो क्वांटिटी हो गई कि इतना इतना रेजिन है हमारा। फ्रेंड्स, मैं इससे पहले आपको एक चीज़ और बताऊंगा। देखिए, मैंने आपको ला एक वीडियो में बताया हुआ है, आप मेरी वीडियो को वो देख सकते हैं, मैं आई उसमें लगा देता हूँ कार्ड में। फ्रेंड्स, उसमें क्या है कि मैंने बताया था आपको कि रेजिन ग्रेन्स के अकॉर्डिंग कितने प्रकार के होते हैं। देखिए, मैं बताता हूँ आपको। तीस हज़ार grains removal by one cubic feet, ठीक है, ये तीस हज़ार वाला हो गया। फिर हो गया उसके बाद सत्ताईस हज़ार पाँच सौ वाला, ठीक है, फिर उसके बाद पच्चीस हज़ार, फिर उसके बाद बाईस हज़ार पाँच सौ। इस प्रकार से मैंने आपको बताए थे पांच प्रकार के, ठीक है, एक क्यूबिक फीट। फ्रेंड, मैं इनमें एक चीज आपको और यहां बताने वाला हूं। देखिए, अगर बीस हजार ग्रेन्स रिमूवल वाला रेजिन है तो उसको चार्ज करने के लिए सिक्स एल बी एस या पाउंड इसको बोलते हैं, इतने साल्ट की जरूरत पड़ेगी एक क्यूबिक फीट के लिए, ठीक है। अगर बाईस हज़ार पाँच सौ वाला है तो आठ की जरूरत पड़ेगी, आठ एल बी एस, ठीक है। और अगर, अगर फ्रेंड्स पच्चीस हज़ार वाला है तो ज़रूरत पड़ेगी दस की, अगर सत्ताईस हज़ार पाँच सौ वाला है तो बारह की, और अगर तीस हज़ार वाला है तो पंद्रह की।
पंद्रह एल बी एस या पाउंड साल्ट की जरूरत पड़ेगी एक क्यूबिक फीट के लिए, ठीक है। तो मैं मान लेता हूं कि हमारा जो है, मैं दो पे करके दिखाऊंगा, मैं बताता हूं। सबसे पहले तीस हज़ार वाला है, ठीक है, तीस हज़ार वाला है, तो तीस हज़ार वाला अगर है तो उसको एक क्यूबिक फीट के लिए कितने की जरूरत पड़ेगी, पंद्रह एल बी एस। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि वन एल बी एस या पाउंड बराबर होता है चार सौ तिरपन ग्राम या चार सौ तिरपन ग्राम या point four five four five three K G, ठीक है फ्रेंड्स, साल्ट एक एल बी एस में होता है, ठीक है फ्रेंड्स। अब हमारे पास कितना क्यूबिक फीट है टोटल, एक सौ एक। अगर एक सौ एक फीट है, यदि हमारा ये वाला तीस हज़ार वाला है, मान लेता हूँ यदि तीस हज़ार ग्रेन्स वाला रेजिन है, तब साल्ट रिक्वायरमेंट, साल्ट कितना लगेगा, तीस हज़ार वाला है तो देखिए ये लगेगा पंद्रह, पंद्रह इंटू कितना है टोटल, एक सौ एक क्यूबिक फीट, ये मैंने यहाँ लिखा हुआ है टोटल एक सौ एक क्यूबिक फीट है। इसको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, यानी इतना पंद्रह सौ पंद्रह क्या एल बी एस, क्या हो गया ये एल बी एस, या इसको पाउंड भी बोलते हैं, ठीक है, इतने पाउंड हो गया। अब ये पंद्रह सौ पंद्रह पाउंड है, अगर हम इस पंद्रह सौ पंद्रह को अगर हमें केजी में चाहिए तो पंद्रह सौ पंद्रह को आप चार zero point four five three में मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये आ जाएगा, जो भी आएगा वो आएगा केजी में। फ्रेंड ये आएगा छः सौ इक्यासी के जी, ठीक है, इतना साल्ट लगेगा, ठीक है। यदि तीस हजार की बजाय अगर हम ले लेते हैं बीस हजार वाला, यदि बीस हजार ग्रेन्स वाला रेजिन है तब देखिए अगर ये तीस हजार रेजिन्स वाला ग्रेन्स वाला रेजिन है तब कितना आएगा, तो मैं आपको बता दूं साल्ट रिक्वायरमेंट या साल्ट जो लगेगा वो हो गया आपका बीस हज़ार वाले में लगता है छः एल बी एस, कितना लगता है छः पाउंड, छः इंटू एक सौ एक क्यूबिक फीट। ये एक सौ क्यूबिक फीट कहाँ से आया, जो हमारी क्वांटिटी है, तो एक सौ एक, इसको मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ये आ गया छः सौ छः L B S, L B S means pound. अगर हम इसको केजी में निकालना चाहते हैं तो छः सौ छः को पॉइंट फोर फाइव थ्री से कर दीजिए मल्टीप्लाई, ये आ जाएगा salt इन केजी, 606 मल्टीप्लाई बाई 453, ठीक है, पॉइंट फोर फाइव थ्री, तो ये आपका आ जाएगा, अ, 340 केजी, ठीक है, ये भी टेम्परेरी है। तो इस प्रकार से मेरे कहने का मतलब ये है फ्रेंड्स, ये जित-, पांच प्रकार के होते हैं, जोन सा भी इनमें से आप जिस टाइप का भी लोगे उसी हिसाब से साल्ट कंजप्शन है। एक क्यूबिक फीट में मैंने यहाँ लिखा है 20,000 वाले में 6 एल बी एस लगता है, बाईस हज़ार पाँच सौ वाले में 8 एल बी एस लगता है, 25,000 वाले में 10 लगता है। तो हम किसी भी सॉफ्टनर का निकाल सकते हैं कि कितना इसमें साल्ट चार्ज होना चाहिए, और उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, बस हमें दो चीज़ें पता होना चाहिए कि कितना रेजिन डला हुआ है, क्वांटिटी कितनी है और किस टाइप का डला हुआ है, 22,500 वाला है, 25,000 वाला है, सात-, 27,000 वाला है। अगर हमें ये दो चीज़ें पता हैं तो हम ये बता सकते हैं कि हमें कितना साल्ट लगेगा। फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। मैं आशा करता हूं कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें।